हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रतिभा। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ sabudana khichdi बनाने की बहुत ही आसान सी रेसिपी। इस तरह से जब भी आप sabudana khichdi बनाएंगे तो बिल्कुल खिली खिली बनेगी और बहुत ही टेस्टी लगेगी, साथ ही बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होगी। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाते हैं। sabudana khichdi बनाने के लिए मैंने एक कप साबूदाना को अच्छे से धो करके भिगो दिया था। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो साबूदाना है वो अच्छे से भीग चुका है और बिल्कुल भी इसमें पानी ज़्यादा नहीं है और अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है। तो ये जो कटोरी है, इसी कटोरी से नाप के हमने साबूदाना भिगोया था और जितना साबूदाना था उसका आधा हमने इसमें पानी डाला था। अगर आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो साबूदाना जो है वो ज़्यादा गीला हो सकता है, इसलिए साबूदाना की क्वांटिटी का आधा आपको पानी डालना है। अब यहाँ पर हमने एक पैन में डाला एक चम्मच देसी घी और इसमें डाल देंगे हम मूंगफली के दाने थोड़े से और इन्हें हम मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि दाने जो हैं वो हल्के से फटने स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि दाने हल्के से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे काजू और बादाम। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इन्हें भी हल्का सा भून लेंगे। अगर आप मूंगफली के दानों के साथ ही काजू डाल देते तो जो काजू हैं वो जल जाते, इसलिए इन्हें बाद में डालना है। ये देखिए काजू के ऊपर भी बढ़िया सा कलर आ गया है, मूंगफली के दाने भी भुन गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो बचा हुआ घी है उसमें हम आलू को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक आलू को छील करके ऐसे एकदम छोटे-छोटे और पतले-पतले पीसेज में कट किया है, जिससे कि हमारे जो आलू हैं अच्छे से भुन जाए। आप चाहें तो उबले आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे थोड़ी देर ढक के पकाएंगे जिससे कि आलू अंदर तक बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएगा कम समय में ही। तो देखिए बीच-बीच में ऐसे इसे चला दें और आलू के ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें भून लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे जो आलू हैं अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और ये बढ़िया से भुन भी गए हैं। तो ये जो भुने हुए आलू हैं इन्हें हम निकाल लेंगे और उसी पैन में हम थोड़ा सा घी और डालेंगे। फिर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरा को हम अच्छे से भून लेंगे। तो बस मैंने एक चम्मच देसी घी और डाला है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। इसे भी हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है अदरक को, इस बात का ध्यान रखें। थोड़े से करी पत्ते डाल देंगे और साथ ही साथ हम इसमें दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। बस हल्का सा भून लेंगे इन सारी चीज़ों को। इसके बाद तुरंत ही हम इसमें ऐड कर देंगे अपना ये भीगा हुआ साबूदाना। और जो मूंगफली के दाने हमने भुने थे तो थोड़े से मूंगफली के दानों को हमने मिक्सी में पीस लिया था। साथ ही साथ हम ये पाउडर डाल देंगे। इससे जो हमारी sabudana khichdi बनेगी वो बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं होगी, एकदम खिली खिली बनेगी। तो देखिए बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना होता है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि जो साबूदाना वाइट कलर का है ये आपको ट्रांसपेरेंट सा दिखने लगेगा। नमक डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पका देंगे। आप चाहें तो इसे थोड़ी देर ढक के भी पका सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। साथ ही साथ ये जो ड्राई फ्रूट्स और मूंगफली के दाने थोड़े से हमने बचाए थे वो भी डाल दिए हैं। आधा चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे जो कि बहुत ही अच्छा फ्रेश फ्लेवर देगा। मिला देंगे अच्छे से। ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं लगते हैं इस रेसिपी को बनाने में, बट ये बहुत ही टेस्टी साबूदाना की एकदम खिली खिली खिचड़ी बनती है, जिसे आप व्रत में खा सकते हैं या वैसे भी कभी आपका मन करे तो आप इसे इस तरह से बना के खा सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस, क्योंकि हमने टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है। और नींबू का रस डालेंगे जिससे कि हमारी जो साबूदाना की खिचड़ी है वो ज़्यादा टेस्टी लगेगी और एकदम एक एक दाना खिला खिला बनेगा। तो ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना हमारी ये sabudana khichdi. तो इसे हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में और बहुत ही मज़ेदार टेस्टी हमारी ये साबूदाना की खिली खिली खिचड़ी बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताएँ।